Start. कहाँ पे थे हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे? Yes, we were talking about potato and onion. ठीक है जी। So let us continue. This was the first part जो हम लोगों ने स्ट्रीम में देखा। Now we are starting with the second part and इसमें हम लोग बात कर रहे थे, हम लोग क्रॉप्स के बारे में और अलग अलग टाइप की क्रॉप्स की वैरायटी के बारे में बात कर रहे थे। <coughs> क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है? बेसिकली क्रॉप्स की कंडीशन दे सकते हैं आपको और उस कंडीशन के ऊपर जो पूछा जा सकता है कि ये क्रॉप कौन सी है। ऑलरेडी एचएएस में क्वेश्चन आ रखा है, ठीक है जी। सो नायब तहसीलदार में भी जो है क्वेश्चन पूछा हुआ है पुराने टाइम्स में, तो ये क्वेश्चन जो है हम लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इसको जो है ओवरऑल करके जाएंगे। मैंने आपको जो है पीछे चार्ट दिखाया है, सो इस चार्ट को मैं जो है फर्दर कंप्लीट कर दूंगा। सात आठ जो है और जितने ज़्यादा मेरे से क्रॉप्स हो सकी मैं उनकी कंडीशंस, टाइप्स, कब उगाई जाती हैं, कोई स्पेसिफिसिटी है तो इसको मैं जो है साथ में कवर करके आपको बता दूंगा, ठीक है जी। सो चलो आगे चलते हैं हम लोग लाइव स्टॉक के साथ, जो आपका Agriculture के साथ जो आपका एसोसिएटेड जो भी आपकी इंडस्ट्री है, एसोसिएटेड जो भी आपका सेक्टर्स हैं, इनके बारे में बात कर लेते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेक्टर्स आपको देखने को मिलते हैं एंड ये सेक्टर जो है, इस दिस मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्टर जो है that is livestock and fisheries, ठीक है जी। लाइव स्टॉक जो है एक चौथाई जो लाइव स्टॉक का फिशरी सेक्टर है, एक चौथाई जो है जीडीपी में कंट्रीब्यूशन करता है as far as agriculture is concern. So almost four to five percent GDP में कंट्रीब्यूशन रहता है इसका। अगर Agriculture का ट्वेंटी परसेंट कंट्रीब्यूशन रहता है तो वन फोर्थ जो है it is coming from this allied sector, ठीक है जी। एंड हम लोग जो है they we are we people are very very like good in livestock and fishery sector. जैसे कि मैं बात करूं, इंडिया जो है it is first as far as milk production is concern, number one milk producer है हमारी दुनिया दुनिया में इंडिया, ठीक है जी। कंज्यूमर भी सबसे बड़ा है by the way. So UP जो है बहुत ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस करता है, राजस्थान, गुजरात, हरियाणा जो है they are producing lots and lots of milk and number one production में जो है हम लोग यहाँ पे देखने को मिलते हैं। मैटर ऑफ फैक्ट एवरेज जो हम अगर हम लोग हमारे पूरे वर्ल्ड इंडिया का मिल्क प्रोडक्शन देखें तो एवरेज मिल्क प्रोडक्शन जो है it is three ninety four gram per capita. That means इतना दूध हम लोग बनाते हैं कि अगर हर एक इंसान को बराबर बांटा जाए तो तीन सौ चौरानवे ग्राम जो है ऑलमोस्ट आधा किलो, आधा किलो से थोड़ा कम है ना, चार सौ ग्राम के आसपास में हर इंसान को मिल सकता है। तो इतना ज़्यादा दूध हम लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं। ये मेरा आंकड़ा नहीं है, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड का आंकड़ा है, ठीक है। अस्सी परसेंट बट जो है ये क्या कहाँ पे हो रहा है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में किया जाता है, ठीक है। जैसे आप सो ग्वाले और वो सारी चीज़ देखते हो, दूध जो है लोकली प्रोड्यूस किया जाता है, लोकली सेल कर दिया जाता है। As in such organise industry बहुत कम देखने को मिलती है। वर्गीस कुरियन ने जो है अमूल बना के इसे ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करी थी। ऐसे बहुत सारे कोऑपरेटिव स्टार्ट हुए अमूल के साथ, जैसे पंजाब में वेरका चलता है, हिमाचल में कामधेनु चलता है। तो बहुत सारे इस तरह के जो कोऑपरेटिव्स हैं वो स्टार्ट किए गए।
बट अभी भी जो है बहुत सारा जो मिल्क है वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ही प्रोड्यूस किया जा रहा है, ठीक है जी। अगर मैं लाइव स्टॉक के अलावा और से बातें करूँ तो आंध्र प्रदेश जो है सबसे ज़्यादा एग प्रोड्यूसर है हमारे देश में। It's also called as the egg bowl of India. बहुत ज़्यादा एग प्रोडक्शन यहाँ से की जाती है। बफलोज की पॉपुलेशन जो हमारे देश में सबसे ज़्यादा है, 57% of the world's buffalo population is in India. तो हमारा बोवाइन पॉपुलेशन के मामले में भी हमारा देश जो है वो नंबर वन में आता है, ठीक है। देखो कितने जो है विडंबना की बात है, हम लोग सिर्फ 2.4% दुनिया के क्षेत्रफल में रह रहे हैं और उसमें 17.5% तो हमारी अपनी आबादी है, इतनी ज़्यादा तो हमारी आबादी, दुनिया की सबसे ज़्यादा दूसरे नंबर की आबादी हम लोग रह रहे हैं। उसके ऊपर जो है सबसे ज़्यादा हमारे पास जंगल भी कंपेरेटिवली ठीक ठाक सही है, कल हमने देखा था 21.7 जो हमारे पास फॉरेस्ट कवर है, तो वहाँ पर ज़्यादा लोग रह नहीं रहे हैं। उसके ऊपर हमारे पास 57% बफलो की पॉपुलेशन भी है। तो भैया ये देश तो बहुत ज़्यादा क्या है, जैम पैक्ड, एकदम भीड़ा भीड़ा देश है हमारा, पर इसी का तो मज़ा है, है ना। हाईएस्ट मीट प्रोड्यूसिंग स्टेट की अगर मैं बात करूँ तो वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र जो है 3 नंबर में आते हैं मीट प्रोडक्शन में। और वूल प्रोडक्शन के मामले में राजस्थान, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक एंड गुजरात जो है ये इंपॉर्टेंट आपको राज्य देखने को मिलते हैं, ठीक है जी। सो ये स्टार्ट में आपको यहाँ पे दिखाया था मीट प्रोडक्शन का, ओ सॉरी मिल्क प्रोडक्शन का, यूपी जो है वो नंबर 1 में है, उसके बाद राजस्थान एंड then उसके बाद गुजरात और पंजाब आपको देखने को मिलते हैं। ऑलराइट गाइस, सो इसके अलावा जो है second one is fisheries. Fishery भी दो तरह की होती है, एक जो हम लोग नहर नदियों से पकड़ते हैं जिसे हम लोग इनलैंड फिशरीज बोलते हैं, और दूसरा जो है हम लोग जो ओशियंस अपने तटवर्ती इलाकों में ओशियंस में पकड़ते हैं या फिर सीज में पकड़ते हैं, इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, मरीन फिशरीज बोल देते हैं, ठीक है जी। सो मरीन एंड इनलैंड ये दो फिशरीज आपकी होती हैं, ठीक है। हम लोग थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं मरीन फिशरीज में और सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं इनलैंड फिशरीज में। जो इनलैंड वाला फिशरीज है उसमें सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और ये मरीन फिशरीज में थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं, ठीक है जी। ओवरऑल six point eight, six point three eight percent of fish की प्रोडक्शन जो है यहाँ वर्ल्ड में हमारे यहाँ से हो रही है और 1% जीडीपी में कंट्रीब्यूशन इसका आपको देखने को मिलता है। मोस्ट ऑफ जो आपकी फिश प्रोडक्शन है वो आपको कहाँ पे देखने को मिलती है, वो आपको वेस्टर्न साइड में, वेस्ट कोस्ट में देखने को मिलती है एंड वेरी लाइक 20-25% जो आपको ईस्टर्न साइड में आपको देखने को मिलती है, ठीक है कि नहीं। सो वेस्ट बंगाल जो है सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है both in marine fisheries and inland fisheries. West Bengal आपको पता ही है मछली के मामले में दे आर वेरी वेरी भावुक, ठीक है जी। फिश ईटिंग में दे कैन हैव इवन अगर उनका बस चले तो ये स्वीट डिश में भी फिश बना के खा सकते हैं। So they have so much love for fish, है ना। इसके अलावा केरला जो है वो वर्ल्ड का जो या हमारे इंडिया का फिश प्रोसेसिंग का हब है, यहाँ पे मोस्ट ऑफ आपकी फिश प्रोसेसिंग की जाती है एंड देन इवेंचुअली जो है आपको ऑलमोस्ट 85% फिश प्रोसेसिंग यहाँ पे हो रही है। देन ये जो है एक्सपोर्ट किया जाता है थ्रू आउट, जैसे मिडिल ईस्ट में हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं, यूरोपियन कंट्रीज में हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट फिश स्पीसीज जो हमें यहाँ पे देखने को मिलती है, मकरेल, हेरिंग, प्रॉन, सार्डीन हम लोग को देखने को मिलती है। देन उसके बाद आपका जो कैट फिश है, लोकल कैट फिश है, ये हम लोग जो है इनलैंड फिशरीज में काफ़ी ज़्यादा इसे करते हैं। हिमाचल में ट्रॉट जो है ये भी काफ़ी ज़्यादा एक डेलिकेसी मानी जाती है। तो इस तरह की फिशेज जो है हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे कंज्यूम करते हैं, एडिबल करते हैं, ठीक है जी। हम लोग ब्लू रेवोल्यूशन, रिसेंटली गवर्नमेंट जो है ब्लू रेवोल्यूशन के बारे में बात कर रही है कि ब्लू रेवोल्यूशन हमने करना है। 3000 करोड़ हम लोगों ने इसके लिए एलोकेट किए थे कि हम लोग जो फिशरीज है इसको और ऑर्गेनाइज करेंगे, जो नए स्टार्टअप्स हैं हैचरीज खोलेंगे, बहुत ज़्यादा नए स्टार्टअप्स हैं इनको प्रमोट करेंगे। तो ये काम जो है अभी चल रहा है, आ, पता नहीं मतलब एज एन सच कहाँ तक पहुँचा है इसके बारे में, तो ये 3-4 साल पुरानी बात है, वैसे 17-18 की बात है, बट अभी जो है इसके ऊपर अपडेट क्या है वो मुझे कहीं पे मिला नहीं, तो मैंने यहाँ पे ऐड किया नहीं है, ठीक है। ये आप देख सकते हो इंडियन फिशरीज के ऊपर सेम फैक्ट्स मैंने यहाँ पे लिख के दे रखे हैं, ठीक है। Then second one is your, ये आपका देखो, ये this is western coast, this is eastern coast. यहाँ पे जो है मैक्सिमम आपको फिशिंग देखने को मिल रही है और ये आपको सारे इनलैंड एरिया से जहाँ पे फिशिंग आपको देखने को मिलती है, ठीक है कि नहीं। चलो फिर उसके बाद आते हैं चैलेंजेस एंड आउटलुक के ऊपर। फटाफट से Agriculture के ऊपर एक भावुक सी वो ले लेते हैं, मतलब वार्तालाप कर लेते हैं। Agriculture में क्या चैलेंजेस हैं और क्या उसका आउटलुक है। आउटलुक तो मैंने आपको बता ही दिया कि भाई अगर आप, हमारा देश जो है 8% जीडीपी ग्रोथ दिखाना चाहता है हर साल, तो उसे 4% Agriculture को ग्रो करना पड़ेगा ही। बट क्या ये मुमकिन है, क्या ये मुमकिन है, ये जो है डिपेंड करता है कि हमारे चैलेंजेस क्या हैं। अगेन बहुत सारे चैलेंजेस हैं हमारे। चैलेंजेस सबसे पहला क्या है कि हमारा जो है मानसून और सर हमारा जो Agriculture है वो गैम्बल ऑफ मानसून है। अभी भी सिर्फ 47% ही एरिया हमारा जो है इरीगेटेड है, जहाँ पे हम लोग पानी सिंचाई जो है, सिंचाई के लिए पानी प्रोवाइड करते हैं। रेस्ट 50-53% के आसपास में अभी भी बारिश के ऊपर जो है डिपेंड करता है। अगर बारिशें अच्छी होंगी तो आपको बम्पर क्रॉप्स देखने को मिलेगी, Agriculture काफ़ी अच्छा ग्रो करेगा। अगर नहीं होगा तो क्या होगा, ये जो है बहुत कम प्रोडक्शन, हम लोग प्रोडक्शन जो हमारी कंपैरेटिवली कम हो जाती है। सो गैम्बल ऑफ मानसून अभी भी है। गैम्बल ऑफ मानसून होने के कारण क्या है, एश्योर्ड हम लोग जो है प्रोडक्शन नहीं कर पाते हैं। ये एक बहुत बड़ा इशू है हम लोगों का। इसके अलावा फ्रेगमेंटेड लैंड होल्डिंग्स, ये बहुत बड़ा इशू है, ठीक है जी। किसान, किसान के पास 1 हेक्टेयर लैंड था और उसके बाद किसान के 4 बेटे तो 4 हिस्सों में बट गया, उसके 4 बेटे 4 हिस्सों में बट गया, उसके 4 बेटे 4 हिस्सों में बट गया, ठीक है। तो ये एक बंदे का है और ये जो है दूसरे भाई का है। तो बेसिकली आप देखोगे फ्रेगमेंटेशन जो है वो एक बहुत बड़ा इशू है एज फार एज हमारी लैंड होल्डिंग्स आर कंसर्न। आपको लाइक पता ही होगा जो हमारे एवरेज लैंड होल्डिंग्स हैं इसमें जो है ऑलमोस्ट 88% जो भी फार्मर्स हैं दे आर ऑफ स्मॉल और मार्जिनल फार्मिंग, ठीक है, स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं जिनके पास बेसिकली एक हेक्टेयर या एक हेक्टेयर से कम लैंड है, ठीक है। सो बहुत कम लैंड होने के कारण क्या है, एक जो आपका प्रॉपर जो है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट या आरओआई नहीं बनती है, या फिर प्रॉपर जो है इकोनॉमी ऑफ स्केल्स नहीं बन पाता है और Agriculture जो है वो प्रॉफिटेबल नहीं हो पाता है। अगर Agriculture प्रॉफिटेबल नहीं होगा तो क्या होगा, सबसिस्टेंस लेवल पे होगा, सिर्फ हैंड टू माउथ Agriculture होगा। हैंड टू माउथ Agriculture में क्या है, कोई प्रॉफिट नहीं है, तो इन किसान जो है वो कभी अपनी तरक्की कर नहीं पाएगा, ठीक है जी। जो तरक्की है बेसिकली बड़े फार्मर ही कर पा रहे हैं जिनके पास दो हेक्टेयर से दस हेक्टेयर के बीच में लैंड है, या फिर इससे बड़ा लैंड है, जिन्हें हम लोग लार्ज फार्मर्स या बिग फार्मर्स बोल देते हैं इनके पास, ठीक है। मीडियम से लेके बड़े फार्मर्स वही जो है इसका फायदा उठा पाते हैं। तो फ्रेगमेंटेड लैंड होल्डिंग्स बहुत बड़ा एक इशू है अपना। इसके अलावा जो है Agriculture इनपुट के बहुत सारे इश्यूज हैं, जैसे बैंकिंग रिलेटेड इश्यूज हैं, टाइमली जो है आपको इनपुट क्रेडिट जो है वो नहीं मिल पाते हैं, ठीक है कि नहीं मिलते हैं। आप बोलते हो कि नहीं जी किसानों को तो जो है वो वो मिलता है, लोन मिलता है, बट जनरली मजूले जो किसान के किसान होते हैं, मीडियम और जो आपके लार्ज फार्मर्स हैं उनको आराम से लोन मिल जाता है बिकॉज उनका लैंड बड़ा है, वहाँ पे इकोनॉमी भी है, वहाँ पे Agriculture प्रॉफिटेबल भी है। बट जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं इनको लोन नहीं मिलता, क्योंकि अगर लोन में डिफॉल्ट कर जाएंगे तो जो है ये अपने लैंड से इसे चुका नहीं पा सकते, ठीक है जी। सो इनपुट के क्रेडिट के बहुत बड़े इश्यूज हैं, ठीक है जी। हाई क्वालिटी सीड सीड के मार्केट जो है बहुत ज़्यादा अनऑर्गेनाइज्ड है, तो वहाँ पे जो है बहुत सारा इशू रहता है, स्परियस सीड्स मिल जाना या फिर क्वालिटी ऑफ सीड्स ना मिल पाने। Irrigation, जैसे मैंने आपको बताया Irrigation का इशू है, एमएसपी का बहुत बड़ा इशू है। सिर्फ हम लोग जो है तेईस क्रॉप्स के अनाउंस जरूर करते हैं, बट मोस्ट प्रॉफिटेबल एमएसपी हमें किस में मिलती है, राइस या हमको वीट में मिलती है, पैडी या आपका जो भी वीट है इसमें हमको मिलती है। तो मोस्टली फार्मर्स ये लगा रहे हैं। ये लगाने के लिए हमें क्या है, इंटेंसिव Agriculture करना पड़ेगा, फर्टिलाइजर डालने पड़ते हैं, पेस्टिसाइड डालने पड़ते हैं, बहुत ज़्यादा जो है आपको मेंटेनेंस करनी पड़ती है, तो ये दिस इज़ कॉस्टली है ना। तो इसको जो है हर कोई कर नहीं सकता, बट रेन्यूमरेशन यहीं पे है, दाल जो है हम लोग को ज़्यादा दे नहीं रही कुछ है, तो बेसिकली ये एक बहुत बड़ा इशू है, ठीक है जी। सो Agriculture इनपुट के इशूज़ हैं हम लोगों के, मार्केटिंग के इशूज़ हैं हमारे, जैसे कि अगर ये कर भी लिया तो हम लोगों के पास जो है एपीएमसी एक्ट है, है ना, APMC agriculture produce marketing committee act कि भी फार्मर जो है वो अपने एरिया की मंडी में ही जाके बेचेगा, वहाँ पे जो है मिडिल मैन है आपके, वो एक बहुत बड़ा इशू है। ये मिडिल मैन जो है इकट्ठे हो जाते हैं और ये क्या है, फार्मर को अपने प्रोड्यूस का दाम जो है प्रॉपर नहीं मिलता है, ठीक है जी। इसके अलावा हम लोगों को जब बेचा जाता है तो प्रोसेस करके बेचा जाता है तो हम लोगों को भी महंगा मिल रहा है, तो हम लोग महंगे में खरीदते हैं, फार्मर को मिलता नहीं है। बीच में खाते कौन है, जो बीच के जो है आपके मिडिल मैन है, जिसे अड़तिये बोलते हैं, बहुत सारे अलग अलग नाम से जाने जाते हैं, ये लोग जो है करते हैं, ठीक है जी।
इंश्योरेंस इशू है, इंश्योरेंस का लाइक हम लोग Agriculture क्या है, मानसून के अधीन है ना, क्लाइमेट के अधीन है, तो क्लाइमेट चेंज जो है बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही है। धीरे धीरे हम लोग देख रहे हैं क्रॉप्स की प्रोडक्टिविटी शायद कम हो जाए, या इस तरह के नेचर के इवेंट्स होते हैं जिसके कारण जो है क्रॉप फेल हो जाती हैं। तो इंश्योरेंस का बहुत बड़ा इशू है कि भाई इंश्योरेंस कहाँ है, ठीक है जी। अगर लोन फेल हो गए, तो अगर सॉरी आपका Agriculture फेल हो गया तो किसान क्या करता है, किसान जो है लोन में फंस जाता है, या तो आड़ती से लोन ले रखा होगा या फिर बैंक से लोन ले रखा होगा, फंस जाएगा, है ना। इंश्योरेंस के लिए प्रॉपर हम लोगों ने काम नहीं किया हुआ। प्रधानमंत्री हमने फसल बीमा योजना स्टार्ट कर रखी है, बट एक्चुअली ग्राउंड में किस तरह से इंप्लीमेंट हो रही है वो हमें देखना अभी आगे है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे रियल टाइम में किस तरह से क्लेम सेटल किए जाते हैं इंश्योरेंस के, वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करेंगी यहाँ पे। तो इंश्योरेंस एक बहुत बड़ा इशू है, ठीक है जी। लॉजिस्टिक्स एक बहुत बड़ा इशू है, स्पेशली पेरिशेबल्स के मामले में। अगर आप एक पैन इंडिया लेटर से मिल्क की चेन बनाना चाहते हो, हम इतना दूध प्रोड्यूस कर रहे हैं, मिल्क की चेन बनाना चाहते हो, मिल्क प्रोडक्ट की चेन बनाना चाहते हो, तो आपके पास लॉजिस्टिक अच्छा होना चाहिए, आपके पास रोड नेटवर्क अच्छा होना चाहिए, आपके पास रेलवे नेटवर्क अच्छा होना चाहिए, ताकि एक दो दिन में ही आपका दूध जो है जम्मू से के, केरला पहुंच जाए, या फिर एटलीस्ट प्रोसेसिंग इंडस्ट्री इतनी अच्छी होनी चाहिए कि दूध को जो है इसकी जो शेल्फ लाइफ है इसको बढ़ा सके, या मिल्क पाउडर जो है वो प्रॉपरली बना सके। तो ये सब चीज़ें मिसिंग है फिलहाल के लिए, है ना। फूड प्रोसेसिंग हब्स हैं आपके, ये सारे मिसिंग हैं। तो ये सारे कहीं ना कहीं जो है they are all challenges of the farmer और दी Agriculture, ठीक है। आउटलुक आपको पता ही है भाई, आउटलुक क्या है कि आउटलुक हम लोगों को किसान की जो है इनकम को डबल करना ही पड़ेगा। जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी बोल रहे हैं कि आ, किसान की जो इनकम है उसे डबल करना है ना, farmers income must be double. तो ये वो मतलब ऐसे ही नहीं बोल रहे हैं, farmer income must be double. अब हो रही है नहीं हो रही है वो अलग बात है, मस्ट बी डबल क्यों? अगर फार्मर इनकम डबल होगी, इसका मतलब बेसिकली कहने का मतलब है कि agriculture should grow at twice the speed, ज़्यादा जो है दो गुना स्पीड में बढ़ेगा तभी फार्मर्स की इनकम डबल हो पाएगी। अगर फार्मर्स की इनकम डबल होगी तभी ओवरऑल जो इकोनॉमी है वो प्रॉस्पर करेगी, ये बात यहाँ पे हो रही है, ठीक है। तो मतलब वो वोटर्स को अपील करने के लिए सीधा ये बोला गया फार्मर्स की इनकम डबल करनी है, बट एक्चुअल में इसका बेसिकली मतलब क्या है कि agriculture should grow at a stable pace and at a at a speed which is at least double the speed जो अभी हो रहा है, एंड तब जाके जो है ओवरऑल इकोनॉमी ग्रो करेगी, ठीक है, ये बात है। तो ये आपका कुछ Agriculture का इशू है। उसके बाद हम लोग आते हैं दूसरे टॉपिक के ऊपर, दैट इज Irrigation, ठीक है। चलो जल्दी जल्दी कर लें, Irrigation का भी टॉपिक कवर करना है, थोड़ा सा लेट हो गया, बीच में ग्लिच आ गया था। Irrigation बड़े लोग थे, अभी कम रह गए भाई, बाकियों को बुला लो जो लोग नहीं आ पाए, ठीक है, जैसे उनको फटाफट से क्लास बंद हुई तो भाग गए, चलो अपने को क्या है, बढ़िया है। ओके, चलो जी, हाँ देख रहा हूँ आप लोगों के कमेंट्स बहुत बढ़िया। Irrigation के ऊपर आते हैं। Irrigation ए के ए सिंचाई है ना, सिंचाई हमें क्यों करनी होती है बेसिकली? सिंचाई का मतलब क्या होता है? Irrigation का मतलब होता है, Irrigation का मतलब है एक वाटर सोर्स से हम लोग क्या करते हैं, पानी को दूसरी जगह तक लेके आते हैं। और इसका प्राइमल पर्पस क्या होता है, ताकि हम लोग Agriculture के लिए जो है या फिर क्रॉप की प्रोडक्शन के लिए हम इस पानी को इस्तेमाल कर सकें, ठीक है कि नहीं। पानी की प्रोडक्शन, सॉरी एग्री क्रॉप की प्रोडक्शन के लिए हम लोग पानी को जो है इस्तेमाल कर सकें, इसको हम लोग सिंचाई कहते हैं। और इस सारे सिस्टम को हम लोग क्या कहते हैं, Irrigation सिस्टम या सिंचाई का प्रबंध या प्रणाली बोल देते हैं, ठीक है। हमारे देश में Irrigation की क्यों जरूरत है भाई? Why do we need irrigation? Irrigation की हमारे पास फैसिलिटी क्यों होनी चाहिए? बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारा देश जो है बहुत ही ज़्यादा विविध है, ठीक है कि नहीं। विविध है, विविध ये वाला नहीं होता, सॉरी, मीन्स बहुत ज़्यादा क्या है, डाइवर्स है, क्लाइमेटोलॉजिकली भी डाइवर्स है। आप देखोगे कि बारिशें जो हैं सिर्फ तीन चार महीने के लिए होती हैं, बट होती हैं तो बड़ी बेहिसाब होती हैं। बिहार में लोग भांडे टिंडे उठा के भागते हैं क्योंकि इतनी ज़्यादा बाढ़ आ जाती है, ठीक है। तीन चार महीने होगी बाद बहुत ज़्यादा होगी, उसके बाद सारा साल जो है ड्राई रहेगा। कुछ ही जगहों में जो है रिवर सारा साल आपको बहती दिखती हैं, बाकी सारे टाइम जो है वो सीजनल है। एंड क्रॉपिंग पैटर्न जो है, हमारा पॉपुलेशन इतना बड़ा है, हम लोग को क्रॉपिंग जो हमारी मजबूरी कि हम सारा साल जो है क्रॉप्स उगाएं ताकि हम लोग इस पॉपुलेशन को फीड कर सकें। ये सब चीज़ें जो हैं क्या, उसके ऊपर से हमने जो high yielding variety of seeds की हम लोग बात करते हैं, हम लोग क्रॉप्स जो हैं इस तरह की उगा रहे हैं जिसमें एश्योर्ड Irrigation का हमें ज़रूरत पड़ता है। ये सब कहीं ना कहीं क्या करता है, Irrigation को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बना देता है। हाँ, भांडे टिंडे, ठीक है, पार्डन माय लैंग्वेज, थोड़ा सा मैं कई बार देहाती टाइप वर्ड्स यूज़ कर लेता हूँ। ओके, एनीवेज, सो Irrigation जो है, ये जो aspects हैं हम लोग कब से यूज़ करते आ रहे हैं भाई, टाइम इमोरल से यूज़ करते आ रहे हैं। अगर आप देखोगे Irrigation जो सिंचाई के लिए जो हमने तंत्रनाली या प्रणाली बनाई है, ये हम लोग टाइम इमोरल से करते आए हैं। आप देखोगे जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, इंडस वैली सिविलाइजेशन इन का जो इंडस नदी के आसपास में सिविलाइजेशन बनी, इन्होंने भी बड़े ही हाई टेक Irrigation सिस्टम बनाए थे। अगर आप जाओगे, अगर आपने धोलावीरा देखा होगा, धोलावीरा में जो है Irrigation प्रणाली के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है चैनल्स आपने देखने को मिलते हैं। या फिर अगर आप जाओगे मोहनजोदारो में, मोहनजोदारो में भी काफ़ी ज़्यादा इस तरह के जो है Irrigation सिस्टम्स देखने को मिलते हैं। तो टाइम मेमोरियल से हम लोग करते आ रहे हैं। अगर आप देखो पुराने टाइम की कोई मूवी याद करो या पुराने टाइम के याद करो तो उसमें ऐसे कुएँ आपने देखे होंगे, कुएँ आसपास में जो है इस तरह से गायें या बैल जो है वो उस चक्के को घुमा रही है, इसको हम लोग बेसिकली कहते हैं पर्शियन व्हील बोलते हैं, है ना। चक्के को घुमा रही है और उससे जो है पानी निकल रहा है, पानी खेतों में जा रहा है छोटी छोटी क्यारियों के तहत। तो ये सारा जो सिस्टम हम लोग बहुत टाइम से करते आ रहे हैं, बट Irrigation बड़े स्केल पे करना जो है अब हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, स्पेशली क्योंकि हम लोग इतने ज़्यादा जो है क्रॉपिंग करते हैं, ठीक है ना। ये Irrigation का actually modern means of irrigation जो तुगलक्स ने भी करा था ना, तुगलक की बात करते तो आप मिडीवल टाइम्स में तुगलक ने या फिर इल्तुतमिश ने, बड़े सारे लोगों ने जो है Irrigation के ऊपर काम किया है। मॉडर्न मीन्स ऑफ Irrigation जो है वो ब्रिटिशर्स के आने से स्टार्ट हुआ, ठीक है। जब ब्रिटिशर्स आए तो ब्रिटिशर्स ने स्पेशली अपनी जो जिन एरियाज में वो लोग थे, जैसे कि जो प्रेसिडेंसी एरियाज थे बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता, वहाँ पे जो है अपना कर को बढ़ाने के लिए Irrigation की प्रैक्टिस स्टार्ट करी ताकि फार्मर जो है ज़्यादा कर दे सके, ज़्यादा जो है टैक्स दे सके, एंड इवेंचुअली वहाँ से जो हम लोगों ने स्टार्ट किया, ठीक है। बट ये बहुत कम था, ये ब्रिटिशर्स ने बड़ा सिलेक्टिवली इसे किया ताकि जिन वो एरिया जहाँ पे जो उनके कंट्रोल में थे वहाँ पे इनको मैक्सिमम बेनिफिट मिल सके। इंडिया जब हम इंडिपेंडेंस तक पहुँचे तो हमारे पास सिर्फ लाइक 20.8 मिलियन हेक्टेयर का ही एरिया था जो कि हम लोग इरिगेट कर रहे थे, which was not even 10% of the total area जहाँ पे हम लोग क्रॉपिंग करते थे, ठीक है जी। तो धीरे धीरे जब इंडिपेंडेंस हुई, इंडिपेंडेंस के बाद हम लोगों ने Irrigation के ऊपर ध्यान देना स्टार्ट किया और स्पेशली जब हरित क्रांति आई, ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद हमें लगा कि Irrigation के लिए जो है हमें जो प्रणाली है उसे बनाना पड़ेगा। इवेंचुअली जो उस टाइम के जो हम लोग के लीडर्स थे उन्होंने इसके ऊपर ध्यान दिया। नेहरू जी ने जो है क्या किया, बेसिकली बड़े सारे इस तरह के मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स हैं इनको जो है स्टार्ट किया था और वहाँ पे जो है इनको क्या बोला था, टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया बोला था, है ना। इनको जो है टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया बोला था कि ये क्या करेंगे, ये नई जो है बदलाव को लेके आएंगे। इवेंचुअली हम लोगों ने क्या किया, बहुत सारे मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट जो हैं उनको स्टार्ट किया, जैसे आपका भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट हो गया, आपका बहुत सारे इस तरह के प्रोजेक्ट हमने स्टार्ट किए और हमने बड़े बड़े एरियाज को जो है Irrigation देने के लिए स्टार्ट किया, कैनाल्स का सिस्टम जो है वो स्टार्ट किया, ठीक है कि नहीं। सो आ, हम लोगों ने बड़े सारे टाइप के जो है Irrigation सिस्टम स्टार्ट किए, जैसे मीडियम स्केल के, मेजर स्केल के, ठीक है जी, या स्मॉल स्केल के, इस तरह के हम लोगों ने बड़े बड़े सिस्टम स्टार्ट किए जो कि रिवर्स को एक्सप्लॉइट कर रहे थे। जैसे मेजर सिस्टम्स आपके, मेजर प्रोजेक्ट जो है आपके, वो दस हज़ार हेक्टेयर से ऊपर के एरिया को इरिगेट कर सकते थे, मीडियम जो दो हज़ार से दस हज़ार के बीच के थे, और माइनर प्रोजेक्ट जो कि दो हज़ार हेक्टेयर से कम कम वाले हैं। तो बेसिकली इसमें क्या हो रहा था, जो सरफेस वाटर है, सरफेस वाटर जैसे रिवर्स हैं, रिवर्स के ऊपर डैम बनाना, डैम बना के जो है पानी को Irrigation के लिए इस्तेमाल करना, ये काम हमने स्टार्ट किया, ठीक है। आज कुछ स्कीम्स हम लोग लेके आए, जैसे कमांड 1975 में कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम था, 1974-75 में लेके आए थे हम लोग। उसके बाद भारत निर्माण जो है हम लोगों ने स्टार्ट किया था, बेसिकली Irrigation का जो पोटेंशियल है इसको इंक्रीज करने की कोशिश करी थी और हम लोग क्या कर रहे थे इसमें जो भी Irrigation प्रोजेक्ट्स हैं उनको जल्दी जल्दी खत्म करने की बात करते थे, ठीक है। एक्सेलरेटेड Irrigation बेनिफिट प्रोग्राम 1996-97 में लेके आए थे और इसी प्रोग्राम को अब हमने जो है एक नए नाम में, एक नए जो है अवतार में हम लोग लेके हैं प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, ठीक है। इसमें ये एक्सेलरेटेड Irrigation बेनिफिट प्रोग्राम भी है कि जो पड़े हुए पेंडिंग प्रोजेक्ट्स हैं Irrigation के, उनको तो हम लोग साथ साथ में जल्दी जल्दी करें ही, और सरकार जो है उसके लिए क्या देगी, बेनिफिट देगी सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट्स को। और इसके अलावा जो है नए मॉडर्न मेथड्स ऑफ Irrigation इनको भी हम लोग अपनाएं ताकि क्या कर सके हम लोग, मोर क्रॉप पर ड्रॉप, ये जो है हम लोग सपने को साकार कर सकें, ठीक है कि नहीं। Irrigation के कुछ स्टैट्स ले लेते हैं हम लोग। Irrigation के स्टैट्स, सबसे ज़्यादा Irrigation इंटेंसिटी, Irrigation इंटेंसिटी कितनी हमारी 47.6% है, ठीक है जी। सो अभी भी जो है आपका ऑलमोस्ट 50% ज़्यादा एरिया है जो कि रेन फेड है हमारा, बट स्टिल जो है 47% हमारा Irrigation हो चुका है, Irrigation हम लोग मिलता है। पंजाब में सबसे ज़्यादा है 92% Irrigation फैसिलिटी पंजाब में मिलती है, हरियाणा में 75 है। तो ये दो शहर, ये दो राज्य ऐसे हैं जिनमें मैक्सिमम Irrigation की, की कैपेसिटी या मैक्सिमम Irrigation हो रहा है। यूपी बिहार इसके बाद आते हैं। मैक्सिमम एरिया की अगर मैं बात करूँ तो परसेंटेज है मैक्सिमम एरिया की मैं बात करूँ तो यूपी जो है मैक्सिमम एरिया कवर करता है जहाँ पे हम लोग Irrigation दे पा रहे हैं। उसके बाद मध्य प्रदेश है, ठीक है। कुछ इफेक्ट्स याद कर लेने तो क्योंकि टिडबिट्स में कई कई बारी पूछ लेते हैं। क्रॉप वाइज बात करें तो Irrigation सबसे ज्यादा किसको मिल रहा है, कौन सी क्रॉप को मिलता है, वो है शुगर केन। गन्ने को 94% जितना भी अगर गन्ना उगाया जा रहा है उसको 94% गन्ना जो है वो इरिगेटेड एरियाज में उगाया जाता है, इरिगेटेड या Irrigation उसको मिलता है, ठीक है जी। उसके बाद आता है वीट, फिर barley, rapeseed, mustard and then उसके बाद आता है राइस। राइस को जो है पांचवें स्थान में है, फिफ्थ स्थान पे अराउंड 68 टू 70% एरिया जो है वो राइस का वो Irrigation के अंडर आता है, उसको Irrigation मिलता है, ठीक है जी। पल्सेस जैसे मैंने बताया बेचारी गरीब दालें, 16% जो है एरिया वो सिर्फ अब जो है Irrigation के अंडर है। रेन फेड ऑलमोस्ट देखो कितना है, 74% के आसपास में, सॉरी 84% के आसपास में जो एरिया है वो रेन फेड है, मीन्स जहाँ पे बारिशें होती हैं वहीं पे जो है दालें उगा रहे हैं। जो एक्चुअली Irrigation वाले एरियाज में वहाँ पे सिर्फ 16% ऐसी जगह है जहाँ पे पल्सेस उगाई जा रही हैं। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा हम यहाँ पे भेदभाव कर रहे हैं पल्सेस का। तभी पल्सेस की जो प्रोडक्शन है it is though growing but not productivity जो है इतनी तेज़ी से ग्रो नहीं कर रही as compare to other crops. Major Irrigation types हम लोग कौन से इस्तेमाल करते हैं भाई? हम लोगों के पास जो है एक है कन्वेंशनल मेथड्स। कन्वेंशनल मेथड जो कि सालों साल से चले आ रहे हैं, इन्हें हम लोग कहते हैं कन्वेंशनल मेथड्स। ये पुराने टाइम चले आ रहे हैं। फिर 1970s के बाद जो है हमने नए मेथड्स का इस्तेमाल करना स्टार्ट किया, ठीक है, जैसे कि आपके माइक्रो Irrigation सिस्टम स्टार्ट हुए एंड उसके अलावा जो है कुछ ट्रेडिशनल मेथड में जो पुराने टाइम से चलते आ रहे हैं, जैसे रे, डिंगली, ठीक है नहीं, पर्शियन व्हील, इस तरह के। देखा ना बच्चों वो अपना वो जैसे मैं आप फोटो दिखाता हूँ वैसे आगे है ना, चल देखते हैं उसको। बट ये कन्वेंशनल कौन से है, वेल्स ट्यूबवेल्स है, कनाल्स हैं एंड टैंक्स हैं। ये वाली Irrigation आपकी जो कन्वेंशनल Irrigation है। अगर मैं बात करूँ कितना एरिया किससे क्या हो रहा है, तो 62% जो भी हमारा आज के टाइम पे Irrigation हो रहा है वो वेल्स और ट्यूबवेल से थ्रू हो रहा है। हम लोग बोर करते हैं, ट्यूबवेल डालते हैं, पानी निकालते हैं, मोटर के मोटर चलाते हैं, पानी निकालते हैं, खेतों को सींचते हैं, ठीक है जी। 26% जो है वो कैनाल से हो रहा है एंड देन 3% जो है वो टैंक से हो रहा है, देन 9% जो है rest of it is mostly micro irrigation या फिर very very traditional practices of irrigation. Canal irrigation देखते हैं फटाफट से। कनाल Irrigation जो है क्या होता है, हम लोग बेसिकली नदी के बहाव, ये नदी जा रही है, हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे आर्टिफिशियल बैरियर बनाते हैं, पानी को पीछे इकट्ठा करते हैं, इसकी जो है अलग अलग स्ट्रीम्स निकाल के चैनल्स के थ्रू, चैनल्स बोलते हैं बेसिकली, तो उन्हें हम कनाल तो आप बोलने लग गए, तो चैनल्स के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, पानी को खेतों तक लेके जाते हैं, ठीक है जी। ये इसको हम लोग क्या कहते हैं, this is called as canals. दो टाइप के कनाल्स होते हैं, inundation canals and perennial canals. Perennial canals वो जो जिसमें सारा साल पानी फ्लो करता है, इनंडेशन वो जिसमें सिर्फ सीजन के टाइम पे जब बारिशें बहुत ज़्यादा होती है और नदियाँ उफान पे होती हैं, तब जो है आपका जो है इन कैनाल से पानी जाता है, ठीक है कि नहीं। स्टार्टिंग में जब इंडिपेंडेंस मिली थी उस टाइम पे 40% जो भी Irrigation होता था वो कनाल्स के थ्रू होता था, बट अब जो है it is less than 25%, 25% से भी कम हो गया है। काय को कम हो गया है, इट इज़ बिकॉज काय को कम हो गया, इट इज़ बिकॉज कि अब हम वेल्स और ट्यूबवेल जो हैं वो टेक ओवर कर गए हैं, ठीक है। मेरिट्स क्या है कनाल Irrigation के? मेरिट्स, पेरेनियल सोर्स है, सारा साल जो है कनाल में सारा साल पानी चलता रहता है, तो आपको सारा साल जो है खेती के लिए पानी मिल जाएगा। ड्रॉट रूट का कोई प्रॉब्लम नहीं है, पानी मिलता रहेगा। ये जो है कनाल्स में से अच्छे फर्टाइल सेडिमेंट्स भी आते हैं, नदी के सेडिमेंट्स पहुंचते हैं जो कि खेत में पहुंचते हैं, तो इससे जो है फर्टाइल जो सॉइल की फर्टिलिटी है ये रिजुविनेट करती रहती है और बहुत इकोनॉमिकल पड़ता है। लग तो इसमें हज़ारों करोड़ रुपए लग जाता है, थाउजेंड्स ऑफ करोड़ रुपीज़ लग जाता है, बट ये जो है अगेन 100, 150, 200 सालों के लिए जो है आपकी फिक्स वो है और बहुत बड़े एरिया को ये कवर अप कर लेते हैं, 10,000 एकड़ तक को कवर कर लेते हैं हेक्टेयर को, ठीक है। तो अगर हम देखा जाए तो ओवरऑल जो है इट इज़ कंपेरेटिवली चीपर, ठीक है। डीमेरिट क्या है, ये जो है पानी कंटिन्यूसली खेतों में आता रहेगा तो क्या होगा, बेसिकली पानी जो है खेतों पे खड़ा रहता है और नीचे से नमक, नम, जो आपका सॉल्ट्स हैं वो ऊपर को आ जाते हैं, सॉल्ट्स ऊपर जो है कैपिलरी रिएक्शन के थ्रू आ जाएंगे। इससे जो है आपका जो आ, आ, खेत है, लैंड है, वो क्या हो जाता है, वो सॉइल जो है वो सेलाइन हो जाती है, नमकीन हो जाती है, and then it leads to infertility, ठीक है जी। क्या हो जाता है, इनफर्टिलिटी हो जाती है। इसको जैसे मैंने पीछे बताया था, रेक, खल्लर, तुरसा, उर्सा हम लोग बात करते हैं, तो ये वो एरियाज हैं पंजाब हरियाणा के जहाँ पे एक्सेसिव कैनाल Irrigation से क्या हुआ है, सॉइल जो है वो सलाइन नमकीन हो गई है, जिसके कारण यहाँ पे Agriculture करना पॉसिबल नहीं रहा है, ठीक है। अगेन कैनाल के आसपास में क्या है, पानी चल रहा है तो पानी खड़ा भी होता है। बेसिकली यहाँ पे जो है मलेरिया, डेंगू इस तरह के जो है आउटब्रेक्स होने का भी खतरा रहता है, वेक्टर बॉर्न डिजीजेस का बहुत बड़ा इशू रहता है। और पानी की जो एफिशिएंसी है, यूसेज की एफिशिएंसी जो है it is very very low. Water use efficiency is not even ten percent, तो बहुत ज़्यादा जो है वेस्टेज ऑफ वाटर काफ़ी होता है यहाँ पे देखने के लिए, ठीक है। जैसे देख रहे हो आप, this is Sardar Sarovar dam, किसके ऊपर बना है भाई, ये नर्मदा के ऊपर बना हुआ है सरदार सरोवर। एंड ये जो है देखो, ये आपका सरदार सरोवर से पीछे जो है हम लोगों ने क्या किया, कनाल जो है वो छोड़ी हुई हैं, ठीक है कि नहीं। ये देखो ये एरियाज हैं आपको, ये सारे जो एरियाज हैं they are basically areas which are under canal irrigation, ठीक है। आप देख रहे हो ये यहाँ पे कनाल Irrigation बहुत कम क्यों है, कोई बता सकता है? ये आपका इधर पेनिनसुलर India में कनाल Irrigation इतना कम क्यों है? इट इज़ because ए, एक तो ये हाइट पे है, प्लेट्यू रीजन है, ठीक है जी। दूसरा हार्ड रॉक्स का बना हुआ है, हार्ड रॉक्स का बना होने के कारण क्या है, यहाँ पे आपको कैनाल्स खोदना वो बड़ा बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क है, ठीक है कि नहीं। तो इसलिए जो है यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा, मोस्टली आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, ठीक है जी। इसके अंदर क्या करें, रिवर्स के ऊपर मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट लगा रखे हैं। ये रिवर के ऊपर बहुत सारे मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट लगे हुए हैं। मैंने आगे इन मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट को इनकी जो है लिस्ट बना के डाल रखी है, उनको आप प्लीज़ एक बार ही देख लेना, मैं अभी आगे दिखाऊंगा आपको, ठीक है। Then is wells and tubewells. Wells and tubewells के ऊपर आते हैं। वेल्स एंड ट्यूबवेल जो है क्या है, देखो वेल क्या होता है आपका, वेल जो है कुछ नहीं, हमने गड्ढा खोदते हैं हम लोग ज़मीन तक और ज़मीन के वाटर टेबल को जो है उसको हिट करते हैं ताकि वहाँ से जो है पानी ऊपर की तरफ को आ जाए। जो ज़मीन के नीचे हमारे क्या होता है, पानी होता है ना, स्टोर होता है, जैसे ग्राउंड वाटर हम लोग बोलते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जो है इस तरह से वेल खोदते हैं ताकि जो है हम लोग इस ग्राउंड वाटर को यूटिलाइज कर सकें, ठीक है। पहले टाइम पे इस तरह के बड़े बड़े गड्ढे खोदे जाते थे, अभी इनके बाद क्या लगाते हैं हम, इन पे सिस्टम लगाते थे, जैसे रे, चरट या व्हील, आपका पर्शियन व्हील लगता था, जिससे कि पानी हम लोग निकालते थे और खेतों में यूज़ करते थे। बट अब जो है और कन्वीनियंट मेथड आ गया है, कुछ नहीं करना अपने को, अपने को इवेंचुअली गड्ढा गड्ढा भी नहीं खोदना, ड्रिल करनी है। ड्रिल करो मोटर से, ड्रिल करो, नीचे जो है ट्यूबवेल पानी तक जाओ, ट्यूबवेल, और यहाँ पे ऊपर जो है क्या लगा दो, एक मोटर लगा दो। मोटर जो है क्या करेगी, पानी खींच के निकाल देगी, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे हम लोग ट्यूबवेल्स बोलते हैं। बड़ा ही एफिशिएंट सिस्टम है, लाख डेढ़ लाख रुपए में लग जाता है और बटन दबाओ पानी निकालो, जितना मर्जी निकालो, ठीक है कि नहीं, ये होता है। एनीवेज, सो आप यहाँ पे देख सकते हो एंशिएंट जो टाइम्स में इस तरह के सिस्टम यूज करते हैं। देखो आप देख रहे हो, this is called as Persian wheel, पर्शियन व्हील आप यहाँ पे देख सकते हो, दिस इज पर्शियन व्हील। और ये देखो ये जो कुआँ है जो इंडस वैली सिविलाइजेशन से हमने खोज निकाला, तो देखो ये लोग भी कुआँ यूज़ करते थे। Can you see Persian wheel कितना ईजीली सिस्टम है। देखो यहाँ से ये सिस्टम आपने देखा होगा, कई बारी डी डी वन की एड्स में आता था। एनीवेज, ठीक है, तो इसका जो है बेसिकली अभी जो है उन्हीं जगहों में इसे यूज़ किया जाता है जहाँ पे सफिशिएंट ग्राउंड वाटर अवेलेबल है, ठीक है। अगर ग्राउंड वाटर होगा ही नहीं तो पंप करके निकालोगे क्या हवा, तो बेसिकली सिर्फ ग्राउंड वाटर जहाँ पे होता है वहीं पे निकालते हैं हम लोग। पेनिनसुलर इंडिया में not suitable, again peninsular India में हार्ड रॉक्स हैं, ड्रिल करना बहुत मुश्किल है, और हार्ड रॉक्स होने के कारण जब भी बारिश पड़ी होगी तो यहाँ से जो है पानी नीचे रिस्क के पहुँचा ही नहीं होगा, तो ग्राउंड वाटर यहाँ पे ज़्यादा होगा ही नहीं आपके पास, तो इसको ड्रिल करके वैसे ही कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। सिक्सटी परसेंट Irrigation जो आज हम कंट्री में इसके थ्रू करते हैं, यूपी सबसे ज़्यादा कर रहा है, एंड उसके बाद राजस्थान और पंजाब आते हैं, ठीक है जी। आप ये देख सकते हो। मेरिट्स क्या हैं इसके, बेसिकली सिंपल है, चीप है, एक लाख रुपए में लगाओ और जब तक ग्राउंड वाटर तब तक खींचते रहो, जब तक मोटर चला सकते हो खींचते रहो। इंडिपेंडेंट सोर्स है, बस अपने को बिजली चाहिए, ठीक है जी, बिजली आती रहे, बिजली चलती रहे तो हम लोग जितना मर्जी चलाओ, कोई सैलिनेशन का चक्कर नहीं है, कोई फ्लडिंग का प्रॉब्लम नहीं है, जितना मर्जी जब मर्जी पानी दो, ठीक है। ओनली डिमेरिट क्या है, लिमिटेड एरिया को इरिगेट किया जा सकता है, एक से आठ हेक्टेयर लैंड को ही इरिगेट कर सकता है एक ट्यूबवेल। उस पर भी हमने क्या, हम लोग क्यारियां बना देते हैं, एक जगह पे हम लोग पानी गिराते हैं और क्यारियों के थ्रू हम लोग उसको पहुंचाते हैं, ठीक है जी। हाँ, ओवर यूज से जो है एक बहुत बड़ा इशू है वो है कि वाटर टेबल जो है हम लोगों का वो नीचे चला जा रहा है। ये एक बहुत बड़ा very very big issue specially in northern states of Punjab, Haryana. पहले ही एरिड एरिड एरिया में बारिश वैसे ही कम पड़ती है, ग्राउंड में पानी वैसे ही कम रिस रहा है और हम लोग जो है बहुत ज़्यादा पानी निकाल रहे हैं ड्यू टू ट्यूबवेल्स, ठीक है जी। सो ये देखो, ये आपने देखी होनी टिपिकल पंजाब में हम इसे मोटर बोलते हैं कि भाई ये मोटर लगी है, यहाँ पे हम लोग पानी निकालते हैं और ये क्यारियों के थ्रू फटाफट से कहाँ पे जाता है, क्रॉप्स के जाता है। एफिशिएंसी इसकी भी जो है very very low efficiency is hardly ten to fifteen percent ये एफिशिएंसी निकालता है। सो बहुत सारा पानी इवेपोरेशन में उड़ जाता है या फिर आगे जाके फिर ग्राउंड में रिस जाता है, तो बहुत सारा प्रॉब्लम है, ठीक है। देखो हमारा देश जो है वो ये ये आप देख रहे हो, this is concentration of tube wells in India, और हमारा देश जो है वर्ल्ड का सबसे बड़ा देश है जो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा ग्राउंड वाटर को एक्सट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है जी। ऑलमोस्ट पच्चीस परसेंट वर्ल्ड का ग्राउंड वाटर तो हमारे देश में एक्सट्रैक्ट हो रहा है। तो हम लोग कुछ भी करते तो हम लोग रग ही मार देते हैं उसकी, तो वो रग मारने वाला काम कर रखा है हम लोगों ने, ठीक है जी। कंसंट्रेशन देख सकते हो, मोस्टली पंजाब, हरियाणा, राजस्थान वाला रीजन, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश वाला रीजन, एंड थोड़ा बहुत आपको जो है कोस्टल एरियाज आपको देखने को मिल रहे हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार वाला रीजन, ये थे। यहाँ पे आपको जो है ज़्यादा आपको ट्यूबवेल देखने को नहीं मिल रहे हैं।
हाँ मतलब बहुत बुरे लेवल पे डिप्लीट कर रहे हैं। मोस्टली नॉर्थ इंडिया में ये प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल रही हैं। Then is tank irrigation. तीसरा टाइप का Irrigation जो है वो टैंक Irrigation है। बेसिकली टैंक Irrigation कुछ नहीं होता है, एक ऐसा रिजर्वायर बना देते हैं, खूह बना देते हैं बेसिकली, और उसमें जो है क्या होता है, बारिश का पानी हम लोग स्टोर कर लेते हैं। जब बारिशें होती हैं तो हम इसे स्टोर कर लेते हैं, तो हमारे पास एक ऐसा रिजर्वायर, एक ऐसा पॉन्ड बन जाता है, ठीक है ना। जैसे हर एक गाँव के पास होता है ना एक ऐसा पॉन्ड, हिमाचल में भी बड़ा करते हैं हम लोग, ऐसे नदी जा रही होती है साथ में हम लोग जो है ऐसे बड़े बड़े पॉन्ड गाँव वाले बना लेते हैं, है ना, ताकि पानी उसमें स्टोर कर सकें अलग अलग यूजेस के लिए। तो इस तरह के जो हम लोग बड़े बड़े रिजर्वायर बनाते हैं और इन रिजर्वायर्स में जो है हम लोग क्या करते हैं, पानी स्टोर करते हैं फॉर Irrigation पर्पसेस, ठीक है। बट पहले ये काफ़ी ज़्यादा जो है ज़्यादा मेरिट्स नहीं है इसके, तो सिर्फ तीन परसेंट ही किया जाता है। पेनिनसुलर प्लेट्यू में इसे किया जाता है क्योंकि एक बार गड्ढा बनाने में प्रॉब्लम ज़रूर होती है, बट हार्ड रॉक्स हैं तो इसमें जो पानी है वो नीचे रिश्ता नहीं है, तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा सस्टेनेबल मतलब हो जाता है लॉन्ग टर्म में। प्लस यहाँ पे जो है आपको जो पेनिनसुलर प्लेट्यू है वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी नहीं है Agriculture की। Agriculture फील्ड जो है वो बहुत दूर है एक दूसरे से, तो हर एक जो Agriculture फील्ड है वहाँ आप वो अपने हिसाब से अपने लिए पॉन्ड्स बना लेते हैं, ठीक है। सो आंध्र प्रदेश में जो है वो आपका उनतीस परसेंट जो टैंक Irrigation आंध्र प्रदेश में किया जाता है, तमिलनाडु उसके बाद है, साउथ इंडिया में या पेनिनसुलर इंडिया में आपको देखने को बहुत ज़्यादा मिलता है, ठीक है कि नहीं। सो अनडुलेटिंग कहाँ पे मिलता है, जहाँ पे जनरली हार्ड रॉक्स होती हैं वहाँ पे, जहाँ पे रिवर जो है सीजनल होती हैं वहाँ पे, और जहाँ पे Agriculture फील्ड बड़े स्कैटर्ड होते हैं, ठीक है। सीजनल रिवर्स में जब भी उफान आता है तो क्या करते हैं, ये बहुत ज़्यादा पानी लेके आते हैं, तो यहाँ पे हम लोग इस तरह के बड़े बड़े टैंक्स बना लेते हैं, वहाँ पे पानी इकट्ठा हो जाता है, ठीक है। और हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे मछली पालन भी बड़ा करते हैं, मछली पालन भी बहुत करते हैं हम लोग, ताकि क्या हो, एक एडिशनल सोर्स ऑफ इनकम जो है वो फार्मर्स का जनरेट हो जाए, ठीक है। ये ओ भाई मेरी नेशनैलिटी में मत आओ। चलो मेरिट्स के मेरिट्स पे आ जाते हैं। टैंक्स जो है नेचुरल हैं, ज़्यादा कुछ कॉस्ट बनाने में लगता नहीं, लाइफ स्पैन बड़ा लॉन्ग है, and can be used for fishing also, मछली पालन के लिए भी इस्तेमाल किए जाते हैं। डीमेरिट्स क्या हैं इसके, भाई डीमेरिट सिल्टिंग हो जाती है, बारिश के कारण मिट्टी बहुत ज़्यादा आती है तो हमेशा हर बारी हमें खड्डे को बार बार मिट्टी निकालनी पड़ती है। इससे लार्ज एरिया जरूरत होती है, एवेपोरेशन के लॉसेज होते हैं, बहुत ज़्यादा इवेपोरेट होता है पानी। पेनिनसुलर प्लेट्यू में धूप भी बड़ी पड़ती है तो पानी के एवेपोरेशन के लॉस भी बहुत ज़्यादा देखने को आपको मिलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया मल्टीपर्पज़ रिवर वैली प्रोजेक्ट, जो पीछे मैंने आपको कनाल सिस्टम में मल्टीपर्पज़ रिवर वैली प्रोजेक्ट बनाए थे, जैसे आ, हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने रिवर्स के ऊपर, नदियों के ऊपर हमने क्या किया, बड़े बड़े बांध बनाए और इन बांध को हम लोगों ने बड़े सारी चीज़ों के लिए यूज़ किया। पीछे जो पानी खड़ा हो गया उसको हमने यहाँ पे जो हमने मोटर लगा दी तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए हमने यूज़ किया, ठीक है जी, वाटर सप्लाई के लिए यूज़ किया, फ्लड कंट्रोल के लिए यूज़ किया, रिक्रिएशन के लिए, इनलैंड नेविगेशन के लिए, फिश ब्रीडिंग के लिए, आपका Irrigation के लिए, बड़ी सारी चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, तभी हम इसे मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट बोलते हैं, ठीक है जी, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट बोलते हैं। मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट जो हैं दो, इसके बहुत सारे एडवांटेजेस हैं बट इसके डिसएडवांटेजेस भी बहुत हैं। अब क्या इसके डिसएडवांटेज है? डिसएडवांटेज जो है इसके क्या हैं, एक्सेसिव सेडिमेंटेशन, नदी बहुत सारा सेडिमेंट लेके आएगी, मिट्टी इकट्ठी होगी तो और ये क्या करेगी, बार बार इस सेडिमेंट को निकालना पड़ता है। आसपास जब इस तरह के बांध बनते हैं तो क्या होगा, नदी बांध बनते हैं तो बहुत सारा पानी इकट्ठा हो जाता है और आसपास के जो एरियाज हैं वो भी पानी में जलमग्न हो जाते हैं, तो उससे बायोडाइवर्सिटी का लॉस है। आसपास जो है ये पानी मिट्टी जो है खोद देता है आसपास की जगह से, इससे क्या होता है लैंड जो है डिस्टेबलाइज हो जाता है। जो उत्तराखंड के हमने फ्लड्स देखे दो हज़ार चौदह पंद्रह के बाद के, तो ये कहीं ना कहीं जो है हम लोग जो वहाँ पे हमने बहुत सारे मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट बनाए हैं उसके डिस्टेबलाइजेशन, उसके लैंड डिस्टेबलाइजेशन के कारण जो है हमको देखने को मिलते हैं। ठीक है जी, इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट्स हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, दो राज्य हैं, एक राज्य दो राज्य, नदी जा रही है, हमने ऊपर जो है बांध बना दिया, नीचे का पानी जो है कम कर दिया, तो नीचे वाला जो है लड़ने को आ जाता है ऊपर वाले के साथ। ठीक है ना, होता कि नहीं? देखो बेसिक कर्नाटका लड़ रहा है तमिलनाडु के साथ, किसमें, कावेरी नदी के लिए लड़ रहे हैं। ठीक है, कावेरी नदी में डैम बना के पानी का जो है लेवल्स कितना रखें, कैसे रखें, उसके ऊपर लड़ाई हो रही है। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है। <sighs> ओके <laughs> बस करो बस करो, पढ़ लो। ठीक है, तो ये जो है these are major rivers and उनके ऊपर जो डैम्स हैं, ये सारे डैम्स मैंने यहाँ पे भाई वो लिखी हुई है, ये लिस्ट बना रखी है, स्पेशली हिमाचल वाले देख के चले जाना। ठीक है जी, कौन सा प्रोजेक्ट कहाँ पे लगा हुआ है या कौन से प्रोजेक्ट में हिमाचल को जो है आपको वो मिल रहा है। ठीक है जी, हिमाचल को पानी मिलता है। ठीक है, तो ये प्लीज़ देख के चल जाना। देखा कोल डैम हो गया आपका सतलुज के ऊपर है, देख के चले जाना अपने। तो पंचेत और दामोदर के ऊपर है, पंचेत पूछा हुआ है, देखो ये पंचेत पिछली बारी उसमें पूछा हुआ है आपका नायब तहसीलदार पेपर में, पंचेत दामोदर के ऊपर है। ठीक है, ये क्वेश्चन आ रखा है। पोंग हो गया, बियास, तो ये सारे प्लीज़ आप देख के चल जाना, सारे मैंने लिखे हुए हैं। ओके, करंट क्राइसिस के ऊपर आते हैं भैया। अब इशू क्या हो रहा है, ये थे ट्रेडिशनल मेथड्स। तो ट्रेडिशनल मेथड से अब हम मॉडर्न मेथड की तरफ जा ही क्यों रहे हैं, why we are moving towards modern method. तो ध्यान से सुनो भाई, क्या जो वाटर का जो हमारा सप्लाई है, वाटर सप्लाई है, कहाँ से आ रही है? बेसिकली बादलों से आ रही है, बारिश हो रही है जो हमारे साउथ वेस्ट मानसून हो रहे हैं या नॉर्थ ईस्ट रिट्रीटिंग मानसून हो रहे हैं, बस वही तो है हमारी, या फिर नदियाँ हैं। तो बेसिकली वाटर सप्लाई तो मोर सो कांस्टेंट ही हमारी, ये ना ज़्यादा इंक्रीज हुई है ना ज़्यादा डिक्रीज हुई है, डिक्रीज ही हो रही है क्लाइमेट चेंज के साथ, इंक्रीज तो होनी तो मोर सो कांस्टेंट ही है, है ना। बट वाटर का डिमांड जो है वो क्या हो रहा है, वाटर का डिमांड हैज इंक्रीज्ड मैनीफोल्ड, बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। ठीक है, सिर्फ Agriculture में ही नहीं चाहिए, इंडस्ट्री में भी पानी चाहिए और डोमेस्टिक पर्पसेस के लिए भी पानी चाहिए, तो पानी का जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। तो हम वाटर सप्लाई तो इंक्रीज कर नहीं सकते, ना वाटर डिमांड को डिक्रीज कर सकते हैं। हम सिर्फ एक चीज़ कर सकते हैं कि जो पानी हमारे पास है, जो सप्लाई हमारे पास करंट है उसको एफिशिएंटली इस्तेमाल करें ताकि इसमें से वेस्टेज मिनिमम हो और इससे क्या हो, हम अपनी रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सकें। ठीक है जी, ये काम हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, ये हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं। और इसके लिए जो हम लोग मॉडर्न मेथड्स ऑफ Irrigation इनके ऊपर आ गए हैं। मॉडर्न मेथड्स हमने कहाँ से लिए बेसिकली, ये इसराइल या इन जैसी कंट्री से लेके आ रहे हैं हम लोग, क्योंकि यहाँ पे पहले ही पानी बहुत कम है, लेस वाटर, और ये लोग जो है वाटर को बड़ी कीम, बहुत कीमती मानते हैं एंड इसी हिसाब से जो है क्या कर रहे हैं, इनको एफिशिएंटली इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है कि नहीं। सो करंट क्राइसिस के कारण जो है हम लोगों ने माइक्रो Irrigation के ऊपर आए। सो माइक्रो Irrigation का देखो जुगाड़, ये देख कर this is jugaad of micro Irrigation। ये अफ्रीका का एक पिक्चर है, अफ्रीका वालों ने इस तरह से स्प्रिंकलर Irrigation करने की कोशिश करी है। ठीक है कि नहीं। सो स्प्रिंकलर Irrigation सबसे पहला जो आपका प्रोसेस आता है that is sprinkler Irrigation। ये आपने मॉडर्न सिस्टम देखे होंगे, बड़े-बड़े फार्म्स में जो है इस तरह के आपको स्प्रिंकलर्स लगते हैं। यहाँ पे एक मेन पाइप लगी होगी, सब पाइप लगी होगी, सब पाइप जा रही है, आपके नोजल्स लगे हैं, स्प्रिंकलर्स लगे हैं। और जो है हम यहाँ पे क्या करते हैं, नेचुरल रेन को, जो नेचुरल बारिश है, प्राकृतिक बारिश, इसको इमिटेट करते हैं ताकि इवनली क्या हो सके, जो बारिश है या वाटर है वो डिस्ट्रीब्यूट हो सके और इसके कारण क्या हो, इवनली पानी जो है वो खेत को मिले और कम से कम पानी में मैक्सिमम आपको Irrigation हो जाए। देखो can you see this system, यहाँ पे सिस्टम आप देख सकते हो, this is called as, uh, sprinkler Irrigation। ठीक है जी। मेरिट्स क्या हैं इसके, हर सॉइल टाइप में हम लोग यूज कर सकते हैं इसको। ठीक है जी। इसकी जो वाटर सेविंग की एफिशिएंसी है वो 30 से 50% है। मींस अगर 100 लीटर पानी जो है कैनाल Irrigation में या ट्यूबवेल Irrigation में लग रहा है तो यहाँ पे सिर्फ पचास, 50 या 30 लीटर ही लगेगा, तो इतनी ज़्यादा जो है सेविंग हो जाती है। इसके अलावा बहुत बड़े एरिया को हम लोग ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। ओवरऑल एफिशिएंसी जो 80% है, इसमें लेबर का कॉस्ट भी बचता है हमारा, लेबर नहीं, मोटर है बटन ऑन करना है सिर्फ, लेबर की कॉस्ट भी बचती है हमारी। ठीक है जी। बंड्स और चैनल्स भी नहीं बनाने पड़ते ताकि इस तरह से लैंड भी नहीं वेस्ट होता, इस तरह से क्यारियाँ नहीं बनानी पड़ती अपने को, सीधा जो है आपको पाइप डालनी है और स्प्रिंकल ऑन करना है। और अराउंड, अ, 2 से 5% पानी ही जो है इवेपोरेशन के थ्रू लॉस होता है। तो ओवरऑल सिस्टम की एफिशिएंसी जो है वो 70% के आसपास में आपको देखने को मिलती है। ठीक है जी। एक यहाँ पे आपको, अ, ज़्यादा पानी जो है ग्राउंड में नहीं रिसेगा, इवेपोरेशन लॉस है पर कम है। देन उसके बाद आपको, अ, बंड्स नहीं बनाने पड़ते, चैनल्स नहीं बनाने पड़ते खेत के अंदर, और उसके बाद एफिशिएंसी जो है बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। देन डीमेरिट्स क्या हैं भाई, एक्सपेंसिव है, ये सिस्टम्स लगाने में जो है खर्चा लग जाता है, लाख से ऊपर लग जाता है खर्चा एक हेक्टेयर लैंड पे, एक हेक्टेयर नहीं सॉरी मतलब कम लैंड पे भी लाखों के रुपए खर्चा लग जाता है। कंटिन्यूस मेंटेनेंस चाहिए, स्किल चाहिए इसको चलाने के लिए, ऑपरेट करने के लिए। तभी जो है जो हाईटेक इंजीनियर्स हैं ना, जो आजकल टेक्निकल इंजीनियर्स हैं, वो इस फील्ड में बड़े जा रहे हैं क्योंकि उन्हें इसका टेक्निकल नो how पता है। अगर कोई लेबर मिले ना मिले तो खुद ही घुस जाते हैं, खुद ही स्प्रिंकल बना के ठीक कर देते हैं, ठीक है ना। हमको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बड़ी स्ट्रॉन्ग मोटर चाहिए। मोटर जो है आपकी काफ़ी हाई पावर की होनी चाहिए ताकि वो बड़े हाई प्रेशर से स्प्रिंकल क्रिएट कर सके। और एक इवेपोरेशन के लॉस बहुत हैं, जब जैसे कि स्प्रिंकल हो रहा होता है, अगर धूप बहुत है तो इवेपोरेशन लॉस होंगे, अगर विंड चल रही है तो स्प्रिंकलर सिस्टम जो है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता है। ये कुछ इसके इश्यूज हैं, ठीक है जी, स्प्रिंकलर Irrigation के। इसको जो है हमने एक और सिस्टम से अच्छा ठीक करने की कोशिश करी, this is drip irrigation. Drip irrigation में बेसिकली क्या है, ड्रिप Irrigation में देखो ये छोटी छोटी पाइप्स लगाते हैं और ये छोटी छोटी पाइप्स के तहत जो है हम लोग जहाँ पे हमने क्रॉप लगानी होती है वहीं पे जो है हमने एक छोटा नजर नोजल लगाते हैं और सीधा जो है पानी बूंद बूंद करके हम लोग जड़ों में ही देते हैं और कहीं नहीं देते, सीधा जड़ों में ही डालते हैं ताकि सिर्फ प्लांट को ही ये पाइप ये पानी मिले, ठीक है जी। स्प्रिंकलर Irrigation में एक और वो है इशू है कि जब स्प्रिंकल होता है ना तो प्लांट के साथ साथ जो वीड हैं, जो अनवांटेड पौधे हैं, उनको भी पानी मिलता है, Irrigation मिलती है, तो वो भी एक प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाती है, ठीक है। इससे क्या है, इवेपोरेशन लॉसेज जो हैं वो खत्म हो गए, जो इवेपोरेशन से लॉस हो रहे हैं वो खत्म हो गए क्योंकि पानी जो है बूंद बूंद सिर्फ प्लांट पे ही गिर रहा है, ठीक है जी। इससे एक और लॉ प्रॉब्लम खत्म होगी आपकी वीड की, वीड की प्रॉब्लम भी जो है यहाँ पे सॉल्व होगी हम लोगों की। इससे आपकी एक और प्रॉब्लम यहाँ पे खत्म होगी कि हम इन्हीं पाइप्स के थ्रू हम लोग फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स जो हैं इनको स्प्रे कर सकते हैं, बस पाइप में डालो, ठीक है जी। हमें मोटर का प्रेशर भी ज़्यादा नहीं चाहिए, मोटर भी जो है हल्के प्रेशर में चाहिए क्योंकि हमें बूंद बूंद ही पानी डालना है, ठीक है। तो कम प्रेशर की मोटर से भी काम चल जाता है। तो बहुत सादे सारे फ़ायदे हैं इसके और इन फ़ायदों के कारण इसकी जो वाटर की efficiency it is up to ninety percent. अगर आप एक ट्यूबवेल में सौ लीटर पानी को इस्तेमाल कर रहे हो तो यहाँ पे दस लीटर पानी से ही काम चल जाएगा आपका, इतना ज़्यादा एफिशिएंट सिस्टम है ये, ठीक है। सिर्फ प्रॉब्लम क्या है कि इसमें जो है आपको एक ही प्रॉब्लम है आपका कि ये एक्सपेंसिव है, टेक्निकल लिमिटेशन है, मीन्स इसको सीखना पड़ता है और सीखने के साथ इसको मेंटेन करना पड़ता है, स्किल चाहिए डिज़ाइन इंस्टॉलेशन ऑपरेशन के लिए, जो कि पुराने फार्मर्स नहीं कर सकते हैं क्योंकि आ, सीखने की उनकी लिमिट है, ठीक है जी। नए फार्मर्स जो पर एक कर रहे हैं। वाटर सेविंग होता है इसमें, सूटेड फॉर प्यू पुअर सॉइल्स पे वीड को ग्रोथ भी कंट्रोल जाता है। Fertigation and chemigation means fertiliser डाल सकते हो, केमिकल जो है वो डाल सकते हो, जैसे कि आपको पेस्टिसाइड डालना है तो सॉइल इरोजन बिल्कुल नहीं होता है इसके अंदर, डिजीज़ और पेस्ट प्रॉब्लम्स को भी हम कम कर सकते हैं। और ये बेसिकली जो रेगिस्तानी या अर्ध रेगिस्तानी जगह हैं उनको हम लोग रिक्लेम करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
ठीक है कि नहीं। इसराइल ने किया है, इसराइल का जो सारा एरिया क्या है, डेजर्ट है, बट उन्होंने क्या किया, इस तरह के बड़े बड़े ग्रीन हाउस लगा के अंदर जो है इस तरह के ड्रिप Irrigation लगा के, सिस्टम लगा के वहाँ पे मस्त क्रॉप्स उगा रहे हैं वो लोग, ठीक है जी। तो इन्हीं से तो हम लोग ये टेक्नोलॉजी लेके आए हैं, ठीक है। हमारे हिमाचल के सीएम जो हैं, पंजाब के सीएम हैं, हरियाणा के सीएम हैं, जाते रहते हैं वहाँ पे, इसराइल जाते हैं, वहाँ पे टेक्निक्स देख के आते हैं, फिर यहाँ पे हमारे लोगों को फंडे पिलाते हैं, है ना। तो ये चीज़ें होती हैं यहाँ पे, ओके। पर डिस्पाइट वेरी हाई एफिशिएंसी इनको, इनका अडॉप्शन बहुत स्लो क्यों है, क्यों? Because cost, एक तो इनिशियल जो है कॉस्ट वो बहुत ज़्यादा हाई है, और Agriculture वैसे ही बिल्कुल रिन्यूमरेटिव नहीं रहा, Agriculture में वैसे ही ज़्यादा पैसा नहीं है कि इतनी कॉस्ट जो है किसान बियर करे। सेकंड, अवेयरनेस भी नहीं है लोगों के अंदर, इग्नोरेंस भी है, इस करके जो है हम लोग इसको अडॉप्ट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है जी। बट हमारा जो अब ध्यान है वो हम कहाँ की तरफ जा रहे हैं, वो हम सस्टेनेबल Irrigation की तरफ जा रहे हैं। इंटीग्रेटेड हम लोग जो हैं Irrigation मैनेजमेंट सिस्टम्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि कम से कम पानी में मैक्सिमम से मैक्सिमम हम लोग क्रॉप निकाल सकें, ठीक है, जो कि इन्वायरमेंटल फ्रेंडली हो, इन्वायरमेंटली सस्टेनेबल हो, इकोलॉजिकली वायबल हो, प्रोडक्शन भी इंक्रीज करे, प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज करे और फार्मर्स के लिए जो है पैसा भी लेके आए। ये सारा काम हमने करना है। इसके लिए जो मैंने आपको स्कीम बताई थी कौन सी थी, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, ठीक है जी। ये हम लोग चला रहे हैं 2015 से, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है ये, और पिचहत्तर परसेंट, पच्चीस परसेंट जो है इसका आपका जो है डिवीजन है, सेंटर पच्चीस पचहत्तर परसेंट देता है, स्टेट पच्चीस परसेंट देता है। यूटीज़ के लिए और नॉर्थ ईस्ट रीजन के हिली स्टेट्स के लिए जो है, हिमाचल के लिए नब्बे दस है ये। एंड इसमें क्या करना है, कन्वर्जेंस लेके आनी है, हर खेत को पानी जाना चाहिए, मोर क्रॉप पर ड्रॉप होनी चाहिए, ये काम हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है कि नहीं। सो ये जो था मेरा टॉपिक था Agriculture के ऊपर, Irrigation के ऊपर। I hope this was good enough for you people. Question इसके आपको कल मिल जाएंगे, हम लोग क्वेश्चन भी बताएंगे इसके ऊपर। और लेक्चर थोड़ा सा बड़ा हो गया बट कोई चक्कर नहीं यार, ये तो ज्ञान है, ज्ञान बट रहा है, ज्ञान ले लो जितना ले सकते हो, उसी का फायदा है। हाँ जी, डाउट्स, कोई डाउट है तो निकल के आए तो बताओ भाई। मेरी नेशनैलिटी के ऊपर मत जाओ, मैं भारतीय हूँ और <laughs> तो मेरी नेशनैलिटी के ऊपर लड़ रहे हो यार, कमाल है, बहुत बढ़िया। हाँ जी गाइज, एनी डाउट, किसी को कुछ? ड्रिप Irrigation, मैंगो, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एप्पल, एप्पल फार्मिंग में भी हम लोग यूज़ कर रहे हैं। ड्रिप नहीं करते हम लोग, उसमें स्प्रिंकलर यूज़ करते हैं बड़ी ज़्यादा। ओके, ड्रिप भी कर रहे होंगे पर मैंने स्प्रिंकलर काफ़ी देखे वहाँ पे होते हुए, बहुत बढ़िया। अदर स्टेट्स के भर सकते हैं, बिल्कुल भरो जी, पेपर भरो, अदर स्टेट्स वाले कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी बहाने हिमाचल घूम के आना, हिमाचल इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करना। मतलब बिल्कुल जी, अपर हिमाचल का नहीं हूँ मैं यहीं, ओके चलो जी, ठीक है guys, so that is it for this particular lecture. I hope it was good enough. Thank you very much. कोई डाउट निकल के आते हैं तो you can definitely find me out in next lecture, वहाँ पे मिलो, मेरे से बात कर लेना, ठीक है। Bye bye, see you, take care. हाँ चाय।